हेई गाइस कैसे आप सब मैं हूँ निखिल और आप सभी का स्वागत है हमारे फिक्स माई डिजाइन के एक और नए एपिसोड में अब जिन लोग को नहीं पता इस सीरीज में क्या होता है वेल आप लोग मुझे आपके डिजाइन सब्मिट करते हो और मैं ट्राइ करता हूँ उन डिजाइन को थोड़ा और इंप्रूफ करने की या फिक्स करने की इस एपिसोड में बहुत मजा आने वाला है क्योंकि जो फाइनल आउट्पुट हमें मिलेगा वो बहुत अमेजिंग होगा और इस एपिसोड के तुरू आपको बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स चीज से सीखने मिले तो बिना कोई टाइम वेस्ट किये चलिए आज का वीडियो शुरू करते है अल्राइट तो चलिए सबसे पहले तो इस डिजाइन को जो है वो आनिलाइज करते है देखते इसमें क्या-क्या गडबड है अब जैनुनली अगर मैं बस इस इमिज का पोस्टर औ और इस फर्स ग्लांस पर देखो तो यह काफी अच्छा डिजाइन है बुरा डिजाइन नहीं है बट कुछ चीज़े है जो चोड़ी चोड़ी चीज़े है जिसको आपको ध्यान में रखने चाहिए सबसे पहली चीज जो आपने फॉन्ट यूज किया है वो थोड़ा और ब प्रिंट करें तो इतना रीडेबल नहीं होगा तो रीडेबली काफी कम है फिर जो यह बर्गर टेक्स है यह काफी जादा आपने पीछे डाल दिया अगर आप यहां पर कुछ ऐसे रखते तो सही रहता बट यह मेरे सबसे काफी जादा नीचे है फिर आपने जो लोगो को गूगल पर सर्च किया तो मुझे एक हाई-res image मिल गया था जो आपने contact और free delivery के लिए जो फॉंट लिया है वो इन दो फॉंट के साथ अगे नहीं जा रहा है अपने तीन फॉंट ले लिए मैंने पहले भी कहा है कि आपको एक यह जादा से जादा दो फॉंट यूज करने फॉंट यहां पर रिप्लेस कर देते हैं तो यहां पर सही नहीं लगता अगर आपने super delicious का कोई और फॉंट लिया होता तो वही फॉंट को हम लोग यहां पर रिपीट कर देते हैं फिर आपने जो आइकन लिया है इतना चोटा वह चोटी सा आइकन के लिए बहुत ज्यादा डीटेल है इतना मतलब इतना complex आइकन आपको लेने की ज़रूरत नहीं थे एक simple delivery का आइकन भी आप ले सकते थे फिर बहुत सारे website है जहां पर आपको फ्री में आइकन मिल जाते है तो वहां से भी आप आइकन डाउलोड कर सकते हो फिर यह contact info again वही फॉंट में आपने लिख जो बर्गर के साथ है वह ब्लेंड हो जा रहा है मेरे सबसे तो मुझे आइड नो अच्छा भी नहीं लग रहा है ठीक लग रहा है फिर सबसे बुरी चीज आपने किया इस डिज़न में जो background आपने texture जो लिया है न वह रहा है मुझे नहीं पता आपने कैसे texture को बनाया है ब high resolution नहीं है बहुत जादा वो leather वाली feel दे रहा है जो कि burger के साथ सही नहीं जा रहा है तो चलिए देखते है कि इसे हम कैसे fix कर सकते है बेसिकली मैंने fix करने के चक्र में से पूरा redesign कर लिया है तो चलिए देखते कि मैंने वो कैसे किया तो सबसे पहले तो हम लोग start करेंगी obvious एक black solid color के साथ उसके उपर मैंने add किया grunge imperfection texture अभी यह texture का पूरा pack जो है या आप मेरे website से free में download कर सकते हो almost I guess 30 different textures है जो की 5K resolution में है फिर मैंने add किया एक ink texture एक ink का image basically जो google से download किया था आपको यह texture है या image है वो मिल जाएगा इस particular design के project file के अंदर और उसके उपर मैंने add कर दिया एक color का overlay क्यूंकि यह image जो था वो black में था और मुझे white में चाहिए था तो मैंने इस पे एक symbol सा color overlay add कर दिया अगर आपको नहीं और यहां से add करना है color overlay फिर यहां पर उसका duplicate लेकर मैंने यहां पर प्लेस कर दिया ताकि जो composition है वो थोड़ा और balance लगे फिर मैंने add किया text जो कि hot and fresh burger आपने लिया आता super delicious बट मुझे लगा hot and fresh burger burger के हिसाब से थोड़ा और सही बैट रहा है और फिर जो font मैंने यहां पर use क तरह है उसके हिसाब से यह font मुझे काफी सही लगा और font एक बहुत important role play करता है किसी बी design में और font की तरह ही जो पूरे हमारे design की presentation होती है वो बहुत matter करती है वो help करता है हमारे design के presentation को और भी जादा better बनाने में presentation से याद आया कि बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि भाई हम design तो बहुत अच्छा बना लेता है पर जब हम उसे अपने client को present करता है तो बहुत बार वो design reject हो जाता है और इसका सबसे बड़ा reason यह होता है कि आपने जो presentation बनाया है वो सही नहीं है तो सवाल आता है कि हम अपने presentation को improve कैसे करें and it's very simple use mock-ups अपने design को professionally present करने के लिए आपका mock यूज करना बहुत important है ताकि practical and real life use case में आपका design कैसा दिखता है वो client समझ पाए और mock-ups के लिए one of the best website is packdora.com and thankfully they are also our today sponsor packdora एक online design tool है जो integrate करता है editing, 3D preview, rendering and exporting into one single web product आपको आपके PC में कोई बड़े-बड़े software's install करने की जरूरत नहीं पड़ती यह directly आपके browser में काम करता है इसमें आपको real-time 3D mock-ups के renders देखने मिल जाते है जो कि आप बस एक click में generate कर सकते हो और यहां पर आपको दुनिया भर के product mock-ups देखने मिल जाएंगे packdora बहुत सारे amazing features के साथ आता है जैसे आप सिफ image नहीं बलकि video animations भी download कर सकते हो जो कि मुझे काफी amazing लगा तो अगर आप लोग को यह चीज़े interesting लगती है तो packdora.com को जाके check out करो और use करो मेरा coupon code nickel50 for a flat 50% off link is in the description okay so now getting back to the video तो यह font हो गया यह हमने image place कर दिया but obviously यह काफी flat है इतना ही काफी नहीं है तो उसके लिए मैंने add कर दिया एक shadow यहाँ पर अब यह जो shadow है यह मैंने manually add किया था अगर मैं चाहता था obviously drop shadow add करके भी use कर सकता था बट मैंने वैसे भी add किया था बट मुझे वो काफी convincing नहीं लगा सही नहीं लग रहा था तो मैंने क्या किया इसका duplicate लिया image का control J प्रेस करके ठीक है फिर इस image को right click करके मैंने कर दिया rasterize फिर गया मैं fx में और add कर दूंगा एक color overlay और जो color overlay था वो मैंने लिया black क्योंकि हम लोग एक shadow बना रहे है and again right click करके मैं इसके कर दूंगा rasterize rasterize layer styles फिर हम जाएंगे filter blur Gaussian blur और इसका जो blur amount है वो काफी जादा बढ़ा देंगे कुछ ऐसे ताकि हमें इस तरीकी का एक shadow मिले कुछ ऐसे press करेंगे ok फिर alt hold करके हम create करेंगे layer mask and फिर इससे select करेंगे b press करेंगे brush tool के लिए brush tool को बढ़ा कर देंगे और make sure करना है कि हमारा जो foreground color है वो white हो और इस तरीकी से जो shadows हमने just बनाए थे उससे मैं paint back कर दूंगा कुछ ऐसे और अगर intensity जादा लग रही है तो आप obviously opacity को कम जादा कर सकते हो और यहां पर भी मैं तोड़ा से shadows आड़ कर दूंगा क्योंकि यहां पर मैंने add किया था एक fries का image ठीक है और fries का image है उसका जो lighting है वो अलग है तो उसे fix करने के लिए मैं आड़ कर दिया एक levels का adjustment बहुत हलका सा adjustment किया है ताकि उसका contrast है वो तोड़ा और better हो और आप यहां देख सकते हो कि कैसा यह जो fries उसका shadow पढ़ रहा है हमारे text पर जिससे और ज्यादा depth create हो रही है हमारे design में तो यह तो मैंने obviously एक simple सा drop shadow add करकी यहां पर कर दिया था अब चाहों तो same drop shadow के settings copy कर सकते हो तो काफी सही लग रहा है अच्छी कासी depth हमारे scene में आ रही है और और भी जादा depth add करने के लिए मैंने क्या किया मैंने french fries के png images download किये google पर से और इस तरीके से place कर दिया और जो french fries camera के पास लगेगा मुझे उसे मैंने जादा blur कर दिया तक क्यूंकि हमारा burger मैंने focus में रखा ह है तो क्या होगा अगर मैं इस burger पे मेरा focus set कर रहा है तो जो भी चीज मेरे camera के past होगी blur हो जाएगी और जो भी चीज dg's दूर होगी इस burger पे से वो भी blur हो जाएगी जैसे कि in this case यहां पर जो fries यहां पर जो fries यह supreme Baptist monsterês ए एक sense हम लोग basically create कर रहे है डपte create करने के लिए I hope मैंने ठीक से समझाया होगा So उसके बाद मैंने finally कुछ details आड़ कर दी यहाँ पर burger.com in order Now बहुत ही simple सा text And burger पर भी मैंने थोड़ सा adjustment layer से जो contrast है burger का वो overall adjust कर दिया जो कि पहले काफी ज़ादा मुझे ऐसा लग रहा था Burger जो है वो light color लग रहा है आड़ कर दिया और finally एक highlight यहाँ पर बहुत ही subtle सा light आड़ कर दी तो highlight this hot and fresh text और हाँ hot and fresh text पर मैंने gradient overlay भी आड़ किया हुआ है तो अगर मैंसे open करो आप लोग दिख सकते हो मैंने orange और यह लोग अच्छा सा gradient यहाँ पर आड़ कर दिया था यह एसेंबल किया है तो यह that is the final look तो मुझे comment करके जरूर बता कि क्या लगता है कि इसमें अम लोग और क्या improvement कर सकते है या क्या चीज़े और add कर सकते है और कैसा लगा आपको यह design so that is a wrap guys I hope आपको आज का यह video अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो मुझे comment करके जरूर बताए चैनल पर नए हो तो subscribe कर ले और अगर आप अपने designs मुझे submit करना चाते हो तो मैंने email id description में और comment में mention कर दिया है make sure करें कि अगर आप Photoshop की file भेज रहे हो तो एक PNG या एक JPEG उसके साथ उसकी project file मतलब PhD file और अगर आप illustrator file भेज रहे हो या Figma file भेज रहे हो तो उसकी project file जरूर mention करें उस email में और मुझे Instagram पे भी जरूर follow कीजिए dope.motions और खिलपावार पे सारे links description में है सो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out